है सब जैसे डिच्ष्ट है जो देखते हैं वनबाने करके देख लेते हैं यदि आप एडिक्ट्ट्ट्यक केशिए नहीं जानते हैं तो आप एडिकू का वीडियो देख सकते हैं उसमें एडिक्ट्ट्ट्ड के सारे concept को clear कर दिया गया है आप वहाँ पर देख लिजिए आपका concept clear हो जाएगा उसके बाद हम लोग spotting error करते हैं तो बहुत ही आसान होता है कोई दिक्कत होता नहीं है ठीक है चलिए आई ये one by one करके हम लोग देख लेते हैं तो जैसा कि पहला कि उस्चन दिया हुआ है पहला कि उस्चन दिया हुआ है अनुराग is acclived by his wife who is cleverer and amusing than he is तो ध्यान दिजे अनुराग is acclived by his wife तो यहां तक इस sentence में कोई भी गलत नहीं है who is cleverer अब who मने जो इस मने है cleverer यहाँ पर comparative degree है उसके बाद end मने और amusing अब amusing comparative degree है नहीं तो comparative degree यहाँ पर देखिए end से जुड़ा हुआ end से दो comparative degree जुड़ेंगे end से दो comparative degree जुड़ेंगे इसलिए amusing को comparative degree बनाने के लिए हम लोग amusing के पहले हम लोग more का प्रयोग करेंगे किसका प्रयोग करेंगे more का प्रयोग करेंगे more का प्रयोग हम यहाँ पे कर लेंगे तो यह amusing के पहले more का प्रयोग करने से यह completed degree बन जाएगा और completed degree यह भी हो जाएगा end से जुडने वाले दो completed degree हो जाएगे इससे ही है आपका sentence जो होगा सही हो जाएगा तो इसका मतलब हमको amusing के पहले क्या लगाना है more का प्रियोग कर देना है amusing के पहले more का प्रियोग ठीक है चलिए अगला हम लोग question देख लेते हैं question number 2 the two first to arrive the two first to arrive were the lucky recipients of a surprise gift recipients of the surprise gift अब देहां जे the two first अब यहां पर देखेंगे the two first नहीं होता है क्या होता है the first the first two होता है the first two होता है क्या होता है the first two क्यों क्योंकि ये cardinal है sorry cardinal है ordinal के पहले हम लोग the का परियू करते है ordinal जो होता है order बताता है ठीक है तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे ordinal को पहले रखेंगे और cardinal को बाद में रखेंगे ठीक चलिए तो यहां पर आपका हो जाएग the first two क्या हो जाएगा the first two चलिए अगले क्यूशन पर हम लोग चलते है हमारा अगला क्यूशन है of the billions of stars in the galaxy how much are suitable for life ठीक है तो चलिए देख लेते हैं of the billions of stars in the galaxy यहां तक कोई दिक्कत नहीं है how much are suitable for life how much कितना suitable है वो जीवन के लिए count suitable है stars तो stars आपका क्या है countable noun है countable noun के लिए हम लोग क्या करते हैं many का प्रयोग करते हैं much का प्रयोग नहीं करते हैं तो यहां पर how many हो जाएगा क्या हो जाएगा how many how many are suitable for life मतलब उनमें से कितने तारे हैं जो जीवन के लिए उप्योगी है ठीक है चलिए अगला क्यूशन देख लेते हैं क्यूशन नमबर फॉर में दिया हुआ है तो यहां अब देखें अफ्यू के बाद जो नाउन होगा वह प्लूरल होता है तो अफ्यू वर्ड्स हो जाएगा क्या हो जाएगा अफ्यू वर्ड्स होगा वर्ड नहीं होगा ठीक चलिए आए देख लेते हैं क्यूशन नमबर फाइब यहां पे यहां पे पाज और कमप्रिटिव डिगर भी आजा है और कमप्रिटिव डिगरी दोनों डिगरी चलता है तो मोग एक यही श्ट्क्चर लगाते हैं as much as या as positive degree as उसके प्रीद गॉपा कॉम्प्रेटी डुप्री और धयान का प्रीओग करते हैं कॉम्प्रेटी डुप्रीज गॉप्रीद अर्था as much as यहाँ पे होगा क्या होगा as much as और r या even को हम लोग हटा देंगे even को हटा देंगे यहाँ पर क्या कर देंगे हम लोग than comparative degree more than they यहाँ पर comparative degree का प्रयोग कर लेंगे ठीक है तो he feels तो हम लोग यहाँ पर he feels कर देंगे as much as ठीक है as much as का प्रयोग कर लेंगे as much as उसके बाद हम लोग are even more than they यहाँ पर हम लोग as का प्रयोग कर लेंगे आर के पहले ठीक है जो आर है ठीक चलिए आगे हम लोग चलते है हमारा अगला question दिया हुआ है question number 6 में I like reading more than to play games अब ध्यान देजे I like reading more than to play games तो यहाँ पर I like reading reading आपका जिरंड है तो यहाँ पर जिरंड से ही तुलना की जाएगे तो यहाँ पर to play जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा playing हो जाएगा क्या हो जाएगा playing तो यहाँ पर हो जाएगा I like reading more than playing games ठीक चलिए आगे हम लोग चलते हैं question number 7 में दिया हुआ है there is not many traffic along the street where I live तो ध्यान देजे यहाँ पर दिया हुआ है there are many not many traffic traffic आपका uncountable है और uncountable की साब से many गलस हो जाएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा much यहाँ पर जाएगा much यहाँ पर जाएगा there is not much traffic along the street ठीक है चलिए आएए देख लेते हैं question number 8 question number 8 में क्या दिया हुआ है the police arrived and discovered a large number of hoarded sugar hoarded sugar है sugar आपका uncountable है तो यहाँ पर जो number है a large number नहीं होगा a large number गलस होजएगा a large quantity होगा a large quantity ठीक a large quantity चलिए आगे देख लेते हैं हम लोगों का अगला question दिया हुआ है question number 9 में देख लेते हैं as a dramatist saw is superior than any other 20th century writer तो ध्याने जीए superior superior के बाद जो दायन आया है दायन का परियोग नहीं होता superior के बाद 2 आता है superior के बाद क्या आता है two का परियोग करते हैं ठीक चलिए आगे देख लेते हैं question number 10 question number 10 में देख लेते हैं of the two great cities of the two great cities the farmer is biggest तो ध्यान देख आप the two great cities है और फार्मर धार फार्मर मदद दो great cities है उनमें से पहला वाला क्या है अधे comparative compared किया जा रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा is is the bigger हो जाएगा क्या हो जाएगा bigger यहाँ पर हम लोग bigger का प्रेयोग कर लंगे किसका प्रेयोग कर लंगे bigger का प्रेयोग ठीक है चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं bigger का इसलिए किया जाता है क्योंकि हहाँ पर comparative comparison किया जा रहा है इसलिए bigger का प्रेयोग हो जाएगा आगे देख लेते हैं a non-banking financial company is a financial institute similarly to a bank but it cannot issue check books to customers so this is a non-banking financial company a non-banking financial company is a financial institution similarly to bank similarly to bank similarly to bank similar to bank होगा अर्थाद यहाँ पर एल वाई नहीं रहेगा similar to bank similar to a bank हो जाएगा similarly नहीं होगा ठीक कि चलिए आएए देख लेते हैं question number 12 में question number 12 में क्या है everyone agrees that the ganga is the holiest of all other rivers of India तो ध्यान जाहे everyone agrees that the ganga is the biggest यह दहीं होलिएस्ट आफ आल अदर रिवर्स आव इंडिया आफ आ आल रिवॉर्स आफ आल रीवर्स आल आफ आल अ रिवर्स आ ओ आल ब हुर्स आं रिवल्स आभ आ ङा छाँए हो आएड आण पर आल रिवर्स आप रिवर्स back चलिए आगे देख लेते हैं हमारा आगला क्यूशन है क्यूशन नबर थर्टेन क्रिश्चन राइन टुद नियरेस्ट ग्रॉश्री स्टूर तो बाई बिस्किट्स आज हिस पारेंट्स वर एक्स्पेक्टिंग गेस्ट तो ध्यांद जे क्रिश्चन राइन टुद तुद न नियरेस्ट नियरेस्ट होगा क्या होगा नियरेस्ट नियरेस्ट का प्रियों के जाएगा नियरेस्ट ग्रॉश्री स्कूर ठीक है नियरेस्ट सबसे नजदीक वाले और दोड़ती है अगला देख लेते हैं क्यूशन नबर 14 देख लेते हैं क्यूशन नबर 14 में क्या हुआ है, while giving a loan, you must check if the borrower has sufficiently collateral to repay it, and then while giving a loan, you must check, if you borrow, if the borrower has sufficient co-lateral, sufficient co-lateral hooga, sufficiently nahi hooga, tell why nahi rahe ga, sufficiently nahi rahe ga, sufficient, kya hooga, sufficient, aaghe dekhlete hai, aghla question number hai, although his speech was not very clearly, everyone understood the underlying meaning, although his speech, it was not very clearly, everyone understood, very clear hooga, clearly nahi hooga, to here haa pe kya hojae ga, here haa pe clearly li me ly nahi rahe ga clear nahi ga, kya rahe ga clear nahi ga, ठीक है, चलिए यह 15 number hoogay, हम looga, तो आज हम लोगोंने 15 question देखा, आज हम looga 15 question ही देखेंगे, उसके बाद हम looga next video में, यह आगे वाला question देखेंगे, तो यह video आपको कैसा लगा comment box में comment करना न भुलिएगा, यह channel पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले जागा बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलेगा ताकि नए नोटिफिकेशन आप तक पहले पाउस के जे तोस्तों हम लोग फिर मिलेंगे नेश्ट वीडियो में नेश्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए जाये हिंद